ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें, स्वस्थ संबंधित बातें। नंबर एक, खड़े होकर कंघी करने वाले लोग जल्दी बूढ़े होते हैं क्योंकि ये इंसानी दिमाग पर असर करता है। नंबर दो, अमरूद को भूनकर खाने से पुरानी से पुरानी खांसी ख़त्म हो जाती है। नंबर तीन, गर्मियों में आंवले का शरबत पीने से प्यास कम लगती है और ये लू रोगों से भी बचाता है। नंबर चार, पाँव के बल बैठकर कोई भी काम ना करें, इससे सीधा असर नज़र पर पड़ता है। नंबर पाँच, रोज़ नहाने वाला व्यक्ति कम बीमार होता है। नंबर छः, तुलसी की पत्तियों का काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी और कफ में आराम मिलता है। नंबर सात, अगर कमर दर्द की समस्या है, परेशान है तो रोज़ाना दोपहर के समय थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर पानी के साथ ले लें, दर्द में आराम मिलता है। नंबर आठ, यदि चक्कर आने की समस्या है तो गुड़ खाया करें, इससे एनर्जी मिलती है। नंबर दस, रात को सोने से पहले पैरों की मालिश करने से बीमारी जल्दी नहीं आती और नींद भी अच्छी आती है। नंबर दस, रोटियों के डिब्बे में लौंग रख देने से रोटियां बहुत ही मुलायम बनी रहती है। नंबर ग्यारह, सफ़ेद नमक, सफ़ेद चीनी और सफ़ेद मैदा कम से कम प्रयोग करें क्योंकि ये हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाती है। नंबर बारह, पेशाब में ज़्यादा पीलापन आने लगे तो नींबू वाला पानी पीना शुरू कर दे। नंबर तेरह, खाने के बाद बदहजमी और खट्टी डकार आने की समस्या है तो खाने के साथ प्याज और नींबू निचोड़कर खाने से बदहजमी नहीं होती। नंबर चौदह, सुबह जागने के तुरंत बाद एक गिलास गर्म पानी पीने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है, आपकी स्किन ग्लोइंग रहती है। नंबर पंद्रह, चेहरा धोने के लिए दिन में एक बार चावल के पानी का इस्तेमाल करें, इससे चेहरे का रंग तेज़ी से निखरता है। नंबर सोलह, यदि आप मांस प्रोटीन के लिए खाते हैं तो मूंग आपके लिए बेहतर सुझाव दे हो सकता है क्योंकि मूंग मूंग दाल में मांस से ज़्यादा प्रोटीन होता है। नंबर सत्रह, यदि आपका शरीर दुबला पतला है तो नारियल का सेवन करें, इससे शरीर मोटा और ताकतवर बनता है। नंबर अट्ठारह, यदि आप इमली का पानी रोज़ाना पीते हैं तो आपके खून को वेरीफाई करता है, आपकी बॉडी को स्लिम करता है और चेहरे पर निखार आता है। नंबर उन्नीस, एक सर्वे में पाया गया है कि व्यक्ति जो व्यक्ति बादाम का सेवन करते हैं, उनकी आयु बादाम ना खाने वाले व्यक्ति से 20 परसेंट ज़्यादा होती है। नंबर 20 सरसों के तेल में फिटकरी मिलाकर बालों में लगाने से बाल मजबूत, घने और चमकदार होते हैं। साथ ही त्वचा पर लगाने से त्वचा का इन्फेक्शन से भी बचा जा सकता है। नंबर 21 सुबह उठकर आंखों पर ठंडा पानी मारने से आंखों की रोशनी तेज होती है। नंबर 22 जो इंसान पेट के बल सोता है उसे हार्ट अटैक आने का खतरा ज़्यादा रहता है। नंबर तेईस, शरीर में पानी की कमी होने की वजह से डार्क सर्कल्स होते हैं, इसलिए पानी में आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पिए दिन में। ज़्यादा पानी पीने से शरीर हाइड्रेट रहता है। नंबर चौबीस, जिन महिलाओं को कमर दर्द की समस्या है वह नारियल के तेल में चार से पाँच लहसुन की कली डालकर गर्म करें, फिर तेल को ठंडा होने के बाद कमर पर मालिश करें। इससे कमर में आराम मिलता है, कमर दर्द में आराम मिलता है। नंबर पच्चीस, रात को नाभि में तेल या बादाम का तेल डालकर सोने से चेहरे पर शरीर में निखार आता है। जैतून का तेल शरीर नाभि में डालकर सोने से कमर दर्द और पेट की बीमारी से छुटकारा मिलता है। नंबर छब्बीस, यदि आपको माइग्रेन का दर्द है, माइग्रेन के दर्द आधे सिर में होता है, कभी कभी ये पूरे सिर में भी होता है, तो इसे छुटकारा पाने के लिए जिस जगह दर्द है उस जगह से 10 सेकंड के लिए दबाएं, फिर छोड़ दें और फिर 10 सेकंड के लिए दबाएं, फिर छोड़ दें। इसे बार-बार रिपीट करें। ऐसा करने से सिर दर्द में आराम मिलता है। नंबर 27, जब कभी शरीर का शरीर पर कोई इन्फेक्शन हो जाए तो पानी में तीन से चार चम्मच दही का पानी मिलाकर नहाने से शरीर का इन्फेक्शन दूर हो जाता है। नंबर 28, किडनी स्टोन यदि शुरुआती दौरे में है तो नींबू पानी बहुत ही फायदेमंद होगा। नींबू पानी में प्राकृतिक स्टेट होता है जो स्टोन किडनी स्टोन को तोड़ देता है और बनने से रोकता है। नंबर उनतीस, यदि महिलाओं को पीरियड I mean अनियमित है तो उसे सौंफ का सेवन करना चाहिए। गुड़ के साथ इसका सेवन काफ़ी फायदेमंद है। नंबर तीस, जिन घरों में चींटियाँ ज़्यादा आती है तो चींटियाँ आने वाली जगह पर थोड़ा सा कपड़ा धोने का साबुन डाल दें, चींटियाँ भाग जाएगी। आई हो आज की वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। एक सामान्य जानकारी थी जो मैं।